भात्य जनता पार्टी के नेता गोपाल भारगव ने जाबूआ में अपनी चुनावी भाशन में कहे दिया कि शिवराज सिंग चोहां दिवाली के बान फिर मुख्यमंत्री पद की शपत लें गे वहाँ पार्टी के यूवर सम्मिलन में शिवराग सिंग चोहान की मौजूधी में यह बात कही लेकिन बात में जब मीडिया कर्णियों ने उनसे इस दावे को लेकर बात कही तो वे इसे पूरी तरह मुकर गए और उन्होंने कहा कि यह केवर चुनावी भाशर था इसका कोई अर्थ ना निकाला जाए इनर कॉंग्रेस के प्रदेश प्रवक्ता नीलाव शुक्ला ने भारगव के इस बयान को लेकर कहा इससे यह साबित होता है कि भाशपा चुनाव जीतने के लिए महट चुनावी जूटे हदकंडो का इस्तमाल करती है अभी तक उसने सभी चुनाव ऐसे ही जूटे हदकंडो से जीते है यही है भाशपा की असली चाल जो अग सामने आया है इन दोर की एक चुनावी सभा में आद दूपार में जैसा की चुनावी सभा में भाशन होते हैं समूधन होते हैं उसे मेरे द्वारा एक कहा गया है कि अदि आप लोग हमारे उमीदवार को समर्थन देंगे तो इस इस तरह के हम लोग आगे परिवर्ट अला सकते हैं मैसर विशलिये भी कि रायंतिक सभाओं में, चुनावी सभाओं में इसे वक्त पे इसी प्रकार की भाशन, इसी प्रकार की कथन, इसी प्रकार की लोगों की साथ में आश्वासन दिये जाते हैं इसके लिए किसी प्रकार से ये मान की अदि हम चले कि हम कोई समधान में संशोधन कर रहे हैं तो इसा नहीं है ना अभी हमारे पास में ऐसे कोई नमबर है ना संख्याए विधायकों की और हमारे राश्टी नेतत को अभी किसी प्रकार का उस तरफ से ऐसी कोई बात नहीं है क्योंकि सारी बातों का नेड़ा हमारा राश्टी नेतत तो जो है वही करता आया है वही करेगा तो इस कारण से यादिकारी रूम से मैं कहने वाला कोई नहीं होता है इसको इस सिर्फ एक चुनाओ भाशन के दोरान कहा गया एक बाद के समझा जाना चाहिए इससे अदे कुछ नहीं है इन्वेस्टर समिट के बारे में मैं शुब कामना ही दे सकता हूँ लेकिन जैसा पहले कि इन्वेस्टर समिट में हुगा है कि हमने देखा कि बहुत लाखों करूर रूपे के एमोई उशायन हुए और इसके बाद में मूर्तुरूप नहीं ले सके तो मुझे लगता है कि इसकी गती भी वैसी होना है यह सिर्फ बेरोजगानों को नौजवानों को ब्रहम में रखने का एक उपकरम है और इससे जदा और कुछ नहीं है कि उन्हें रोजगार दे रहे हैं और मैं मुक्यमंदी कमलना जी से और सभी से कहना चाहता हूँ कि लाखों पद सरकारी पद खाली पड़े हुए हैं पहले उन्हें न्युक्तियां करें जो उनके अधिकार में है